जाहेंदे स्टुडेंट्स, तोड़े वी विल डिस्कस अबाउट दा क्वांटम नंबर्स, देट इस क्वांटम नंबर्स, सेट्स आर पॉसिबल और नॉट पॉसिबल, ओके टिस वेरी इंपॉर्टेंट क्वेस्टिन, यह आपके क्वेस्टिन जो एक्जाम में भी आ सकते ह है, तो इसे आपको समझना चाहिए, यह टेबलर फॉर्म में भी हो सकता है, बहुत सारे क्वांटम नंबर्स भी दिये होंगे, किसी भी सेट को पूछ सकता है कि इसमें से कौन सा पॉसिबल नहीं है, तो चलिए हम डिसकस करते हैं से कैसे देखना है, तो फर्स सेट हमारा द होता है, L की वैलू 0 किसके लिए होती है, S के लिए, तो यहाँ पर क्या होगा, S orbital, 3S, M की वैलू दी होई है, माइनस 2, अब आप समझ सकते हैं, यह माइनस 2 है, माइनस 2 वैलू यह पॉसिबल है क्या, S में पॉसिबल वैलू अगर हम पता करें, तो यह क्या पॉसिबल हो सक हो सकते हैं, और आपको यह भी पता होना चाहिए, कि M is equal to होता है, 2L plus 1, 2L plus 1 का मतलब, यहाँ पर अगर हम इसकी वैलू पुट करें, तो क्या आएगा, 2, 0 से मुटिपलाई होगा, क्या आएगा, 0 plus 1, यानि सिर्फ एक वैलू हो सकते हैं, और एक वैलू हमेशा क्या होती है 0, S के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर minus 2 यह possible नहीं है, so it is not possible, यह quantum नंबर का जो set है, वो सही नहीं है, और S की वैलू minus 2, minus half दी हुई है, ठीक है, minus half value इस electronic लिए हो सकती थी, यह सही है, यानि कि 1, 2 and 3, यह तीनों quantum नंबर सही हैं, बट यह वाला M की वैलू जो minus 2 इसमें possible नह नहीं है, 3S में इसकी वैलू सिर्फ 0 हो सकती है, M की वैलू, okay, next is, N is equal to 4, तो यहां हम फिर से वैसे लिखते हैं, 4, okay, L की वैलू 3 है, L की वैलू 3 कब होती है, यानि आपको पता है, L की वैलू 0 होती है, S के लिए, 1 होती है, P के लिए, D के लिए, 2 होती है, और F के लिए 3 ह होगी, तो यहां पर हो जाएगा यह 4F, okay, S, P, D, F, तो L की वैलू 3 है, M की वैलू 0 है, तो यह पॉसिबल है, आपको पता है कि F में कितने वैलू हो सकते हैं, maximum 14 हो सकते हैं, तो हम ऐसे 7 ब्लॉक्स बनाते हैं, जिसमें वैलू होंगे, 3, 4, 5, 6, 7, तो यहां पर वैलू हो सक L की वैलू आप रखेंगे, तो यहां पर फॉर्मूले में M is equal to 2L plus 1 में रखेंगे, तो यह वैलू आपकी आजाएगी, तो उसमें possibility होती है, मैंना आपको बताया था, कि माइनस L 2 प्लस L वैलू हो सकती है, तो माइनस से लेकर प्लस L तक जब आप जाते हैं, तो उसमें बी वाला correct है, और यह वाला 3S में यह quantum set जो था वो correct नहीं था, लेकिन 4F में यह possible है, second वाला set correct है, third में देखते हैं, N is equal to 1, L is equal to 2, ठीक है, तो अब यहां ही से आप लिखेंगे, फिर N principal quantum number क्या है, 1 है, और आपको पता है कि 1 जब होता है, principal quantum number दो सिर्फ एक ही चीज़ आपने अबी तक पढ़िए, 1S, फिर 2S, फिर 2P, फिर 3S, ऐसे जाता है, यानि 1S के अलावा आपने और कोई principal quantum number 1 से नहीं पढ़ा है, S, P, D, F में सिर्फ S possible होता है, तो L की वालू यहां पर 2D होई है, 2 value किसके लिए होगी, 0S के लिए होता है, 1P के लिए होता है, और D, 2 के लिए D orbital नहीं present होता है, तो यह set B क्या है, possible नहीं है, first possible नहीं है, second possible नहीं है, sorry, third possible नहीं है, second वाला सिर्फ possible है, 4F, तो इस तरह से आपको कई सारे अगर sets दिये हुए हैं, और ऐसे tabular form में दिया होगा exam में, तो आपको उसमें identify करना होगा, और उसमें reason के साथ, जैसे मैंने आपक explain क्या है, one by one, आपको ऐसे ही करना है calculate, और फिर आपको उसे short में reason जो देना होता है, कि यह क्यों possible नहीं, तो आप यहाँ क्या लिखेंगे, first वाले में आप लिखेंगे, कि यहाँ पर सिर्फ zero value, m value possible है, minus two यहाँ पर impossible है, और यहाँ पर आप लिखेंगे, कि 1D भी impossible है, इसल आप इसे check करिएगा, और ऐसे question की practice करिएगा, इस type से मैंने आपको अभी देगे, मैं अभी आपको वीडियो चोटी-चोटी सिर्फ question से बता रहा हूँ, और मैंने आपको कहा था कि आप NCRT के questions solve करिए, और उससे जो भी query हो, आपको जो भी चीज़े नहीं आ रही है, doubt class में सकते हैं, ठीक है, आपको मुझे send कर दिया करिए, मैं उसका solution आपको करके बताऊंगा, अगर आपको नहीं समझ में आता है solution, तो मैं आपको उस पर वीडियो बना के बता सकता हूँ, ठीक है, पहले आप अपनी दरब से सारी जो आपके efforts हैं, वो कर लीजिए, और अगर फिर मैं आपको वीडियो बना के भी explain कर सकता हूँ, या फिर मैं आपको उसका solution send कर दूँगा, अगर समझ में आता है का तो okay, वरना आप doubt session में मुझे discuss कर सकते हैं, okay students, okay, thank you.